है यह दोस्तों गुड मॉर्निंग फिर से मैं अरुन राय जैसा कि हमने पहले वीडियों बता था कि हम अपने सारे प्रोडक्ट डूप को वन बाइवन करके आपको हम समझाएंगे वर और इसकी केटेगरी में हमने ग्रुटिंग इसके बारे में आज डिसकस करेंगे हम पहले वीडियों में दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसको हम अलग-अलग इंडेस्ट्री में अलग- अलग नाम से जानते हैं हम इसको साइड चैनल रीज व्लौवर रिंक ब्लौवर जानते हैं मैं इसको वन बाइवन करके सी क्रेगरी आपको बताऊंगा साथ में इसकी अप्लिकेशन नेक्स्ट विडियु न बताएंगे बाट इनिसली आपको इसकी अवेर्नेस के लिए क्रेगरी में आपको कर रहा वहां पे हमने dual stage का मतलब 2 impeller single stage का मतलब एक impeller तो जहां पे हमें flow rate की requirement ज्यादा है pressure की requirement कम है वहां पे हम single stage यूज़ करेंगे जहां पे हम flow के साथ pressure की requirement है वहां पे हम dual stage यूज़ करेंगे अब हम बात करते हैं next category आप side channel blower जो की depend करते है input power और इंपूट पावर जैसे कि हमने डॉमेस्टिक और इंडेस्ट्रियल दोनों में यूज करते हैं तो डॉमेस्टिक के लिए हमने जो यूज करते हैं वो सिंगल फेज यूज करते हैं सिंगल फेज जैसे हमारे किसान भाई एक्वाकल्चर्स में यूज करते हैं voulais में जो होता है और सोटे सिंगल फेस यूज में है वहां पे सिंगल फेस करते हैं जहां सिंगल फेस प्लांट है और बड़े लेवल पे प्लांट है यहां पर यह तो हम ने अभी बात किया सिंगल फेज और सीर्ट सिंगल पैचानने का बहुत ही आसान तरीका होता है अगर हम खुछ भी नहीं जानते हैं तो सिंगल सी बाथ है कि एक जिस भी यह और सीटर साइड में अगर और करेसिटर लगा हुआ है तो यह करता है कि आपका है सिंगल पैपैसिटर अगर आपके के ceiling fan भी देख्यों कि तो वहां पर capacitor लगा होता है तो single phase की में हम जो भी single phase motor होती है उसमें capacitor होता है और यह identification करने के लिए पहला होता है कि आप single phase यहां से identify कर सकते हो उसके साथ हमने name plate भी दिया हुए name plate पर clear mention किया हुआ है हमने single phase और three phase तो उससे भी आप identify कर सकते हैं अगर आपको visually identify करना है without कुछ open कि यह विदाउट देखिये तो आपको सिंपल से बाद terminal box के पास अगर capacitor लगा हुआ है तो single phase capacitor नहीं लगा है तो three phase है उसके बाद हमारे name plate को आप layer करोगे और उस name plate के साथ ही आप identify कर सकते हो three phase है single phase है ठीक है दोस्तों अब हम मिलते हैं अपने next video में तब तब के लिए धन्यवाद और नमस्कार और हम यह चाहते हैं कि आप हमारे वीडियो को लाइक और कमेंट करें और कोई additional query होती है और हमारे दिए गए नीचे mail ID पर आप मुझे mail करें मुझे बहुत खुशी होगी आपके query को resolve करने में और आपके query को detail करने में